Hello friends, good Modicare morning दोस्तों, मोदी केयर में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, मैं Modicare well vitamin D three जो कैप्सूल लॉन्च हुआ है उसके बारे में आप लोग को अपने इस वीडियो में फुल डिटेल बताऊंगा। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि विटामिन D3 जो है यह वसा युक्त होता है, यह वसा में घुलनशील विटामिन होता है और यह हमें 80 परसेंट तक सूर्य की रोशनी से मिल जाता है, यानी कि यह जो है हमें फ्री में मिलता है विटामिन D3 सूर्य की रोशनी से। मेरा ये वीडियो देखने से पहले दोस्तों, अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरा कोई इस प्रकार का वीडियो बनता है तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोग को विटामिन D3 जो कि मोदी केयर वेल कंपनी ने लॉन्च किया है उसके बारे में आप लोग को बताऊंगा। यह हमारे हड्डियों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है और ये बता दें कि अगर इसकी कमी होती है तो हमारे हड्डियों में कमजोरी आने लगती है, हमारे शरीर में थकावट होने लगती है, हमारे हड्डियों में भंगुरता होने लगती है, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस की संभावना होने लगती है, क्योंकि ये विटामिन D3 जब हमारे हड्डियों में प्रचुर मात्रा में होता है तो हमारी हड्डियां लचीली होती हैं, मजबूत होती है, वो जल्दी टूटती नहीं है। अगर इसकी जब कमी होने लगती है तो हमारी हड्डियां भंगुर होने लगती है, इसलिए विटामिन D3 बहुत ही ज़रूरत है हमारे शरीर में। और दोस्तों इसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी पावर भी लो होने लगती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता घटने लगती है। तो अगर आप इसका सेवन कर रहे हैं, जो वेल का विटामिन D3 हमारी कंपनी ने लॉन्च किया है, तो हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी पावर है, प्रतिरोधक क्षमता है, वह बहुत ही अच्छी रहती है। किसी प्रकार का रोग नहीं होने पाता है, किसी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन नहीं हो पाता है, जैसे सर्दी हुआ, जुकाम हुआ, बुखार हुआ। अगर विटामिन D3 की कमी नहीं है तो आपके शरीर में जल्दी से कोई रोग नहीं होगा। इसके अलावा मैं आप लोग को बता दूं दोस्तों कि मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र भी विटामिन D3 की वजह से मजबूत रहता है। जो हमारा मस्तिष्क है मजबूत रहता है, याददाश्त भी मजबूत रहती है, जो रक्त संचरण है वो भी सही होता है। और इसके अलावा मैं आप लोग को बता दूं कि ये शुगर और इंसुलिन जो होता है उसको जो है कंट्रोल करता है हमारे बॉडी में विटामिन D3। और मैं आप लोग को एक चीज़ बता दूं दोस्तों कि जिस प्रकार से विटामिन सी हमारी बॉडी स्टोरेज नहीं करती है, ठीक उसी प्रकार से यह विटामिन D3 भी हमारी बॉडी स्टोरेज नहीं करती है, इसलिए इसको प्रतिदिन हमको लेना पड़ता है, या तो हम धूप से लें या तो फूड से लें, सप्लीमेंट से लें। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि अस्सी परसेंट, सत्तर से अस्सी परसेंट हमें धूप से यह विटामिन D3 मिल जाता है, बकिया तीस से बीस परसेंट जो है हमें अपने से खुद से जो है खान पान में लेना होता है, या तो उस प्रकार का सप्लीमेंट लें या तो उस प्रकार का फूड्स लें। तो दोस्तों हमें 20 से 30 परसेंट के लिए अपना सप्लीमेंट लेना ज़रूरी होता है और धूप में कम से कम एक घंटा जो है वर्क करना या तो रहना ज़रूरी होता है ताकि विटामिन D3 की हमारे शरीर में कमी न हो। इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि अगर इसकी कमी होती है तो हमारे शरीर में बहुत सारी समस्याएँ आने लगती है।
शारीरिक कमजोरी भी होती है, मेंटली कमजोरी होने लगती है और शरीर में थकावट भी होने लगती है। और बच्चों के विकास के लिए जो किशोरावस्था में बच्चे होते हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उनकी हड्डियाँ उस समय ग्रोथ करती है। अगर विटामिन D3 की कमी है तो हड्डियाँ जो है ज़्यादा लंबाई नहीं बढ़ पाती है, या तो कमज़ोर हो जाती है या बच्चे अस्वस्थ होने लगते हैं। तो vitamin D3 बहुत ज़रूरत है, उन लोग के लिए बहुत ज़रूरत है जो लोग किशोरावस्था में युवा अवस्था में पहुंच रहे हैं, उनको लंबाई बढ़ाने के लिए या स्वस्थ रहने के लिए, या तो जो लोग खेल कूद करते हैं, एथलेटिक्स हैं, दौड़ते हैं, खेलते कूदते हैं, उनके लिए सबसे ज़रूरी है, क्योंकि वो अगर खेल कूद रहे हैं तो उनकी हड्डियाँ मजबूत होनी चाहिए, उनकी हड्डियों में दर्द नहीं होना चाहिए। अगर इसकी कमी होती है तो बहुत ज़्यादा दौड़ने पे जो हड्डियों में दर्द होने लगती है, जलन होने लगता है, तकलीफ बढ़ जाती है। तो जो एथलेटिक्स हैं या गेम कोई खेलते हैं या दौड़ते हैं तो उनके लिए vitamin D3 बहुत ज़रूरत है। इसलिए ये विटामिन जो Modicare वेल ने लॉन्च किया है, तो vitamin D3 आप लें। अगर एथलेटिक्स हैं तो बहुत ही अच्छा रिस्पांस रहेगा, आपकी हड्डियों में किसी प्रकार की कमजोरी नहीं आएगी, भंगुरता नहीं आएगी। और जो लोग भी एक्सरसाइज करते हैं उनके लिए भी बहुत ज़रूरत है। और जो महिलाएं अक्सर करके जो है घर में ही ज़्यादातर रहती हैं, धूप में नहीं निकलती हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरत है कि vitamin D3 जो Modicare का well vitamin D3 है उसको लेती रहें, क्योंकि ये ज़रूरत हमें प्रतिदिन पड़ता है हमारे शरीर में, क्योंकि हमारी जो बॉडी है एब्जॉर्ब करके नहीं रखती, स्टोरेज करके नहीं रखती है। और बहुत सारे विटामिन जो हमारी शरीर जो है स्टोरेज करके रखती है, ताकि अगर नहीं भी बन पा रहा तो कुछ दिन काम चल जाता है। लेकिन vitamin D3 जो है हमें प्रतिदिन चाहिए और हमारी बॉडी को प्रतिदिन बनाना पड़ता है। इस तरह से, इस प्रकार से हमें फूड्स लेना पड़ता है या तो हमें उतना देर तक धूप में रहना पड़ता है। बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं आजकल की कि घर से बाहर थोड़ा सा भी नहीं निकलती हैं, उनके शरीर में जो कमजोरी आने लगती है और हड्डियों में, घुटनों में दर्द होने लगता है बहुत जल्दी। बहुत सारे जो है डॉक्टर्स के पास आती जाती हैं और उनको ये पता नहीं चलता कि हमारी क्या कमी है। तो इसलिए धूप में भी निकलना ज़रूरी होता है, टहलना भी ज़रूरी होता है। तो ऐसी महिलाएँ जो ज़्यादा घर में रहती हैं तो Modicare का well vitamin D3 जो है आप उपयोग करें, आपकी हड्डियों की जो प्रॉब्लम है वह कम हो जाएगी। अगर आपको वास्तव में हड्डी की समस्या है तो Modicare का आप vitamin D3 use करिए। अगर घुटनों में अगर दर्द है या बहुत ज़्यादा कटकट की आवाज़ आ रही है तो ग्लूकोजामाइन लीजिए, calcium complex vitamin D three अरे vitamin D3 के साथ इसको चलाइए तो आपके ये समस्या बिल्कुल सही हो जाएगी। मैं आप लोग को बता देता हूँ कि जो vitamin D3 का फूड्स में सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है अंडा है, दही है, पनीर है, मक्खन, बादाम, मछली, दूध आदि से बहुत ज़्यादा ये सब हमें प्राप्त होता है। अगर इसका सेवन सही से नहीं कर पा रहे हैं तो आप Modicare का vitamin D3 आप चलाइए। और हमारे शरीर को एक बात बता दें कि इतना आवश्यक है जितना कि हमें भोजन आवश्यक है, उतना ही जो है हमें vitamin D3 आवश्यक है। मैं आप लोग को बता दूं दोस्तों कि इसको बनने में हमारे शरीर में जो है vitamin D3 को 150 दिन लग जाता है बनने में, और जब जब कमी होती है तो दोस्तों 20 दिन में ही जो कमी हो जाती है या हमारे शरीर की हड्डियां जो है ख़राब हो जाती है। 20 दिन में मात्र ख़राब हो जाती हैं, लेकिन अगर जब बनना है तो 150 दिन लग जाता है। इसलिए जो है vitamin D3 का जो Modicare ने कम, ये कंपनी ने ये कैप्सूल लॉन्च किया है, आप इसको लेते रहिए ताकि आपके शरीर में किसी प्रकार की कमजोरी ना हो, थकान ना हो, हड्डियों में किसी प्रकार की कमी ना आए। तो दोस्तों यह Modicare का vitamin D3 जो कैप्सूल बहुत ही अच्छा है और हमारे शरीर के लिए भी बहुत ही आवश्यक है। चलिए दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि इसकी एमआरपी क्या है। इसकी एमआरपी है चार सौ निन्यानवे रुपये। और दोस्तों इसमें साठ जो है सॉफ्ट जेल होता है, जो कैप्सूल होता है वो सॉफ्ट जेल की तरह होता है। वो उसमें जो पदार्थ होता है vitamin D3 का वो लिक्विड होता है, वसा युक्त होता है, वसा में घुलनशील होता है। और मैं आप लोग को बता दूं कि इसको जो है यूज करने का तरीका, सुबह में आप इसको डेली आप एक ले सकते हैं, आप जो है खाना खाने के बाद, क्योंकि ये जो है बहुत ही पावरफुल होता है, इसलिए इसको दोनों टाइम ना लिए, एक टाइम लें, बहुत ही अच्छा काम करेगा। और दोस्तों इसको जो है खाने का तरीका मैंने आप लोग को बता दिया है कि सुबह में एक कैप्सूल आप डेली लीजिए। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कमेंट करना ना भूलिएगा। नमस्कार।